चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का मेरा जो क्वेश्चन है, कौन कौन काम मनरेगा के अंदर आता है, तो मनरेगा का काम किनसे कराया जाएगा, ठीक है। कह सकते हैं कि मनरेगा में रोड का निर्माण कार्य होगा, नाला का निर्माण कार्य होगा, मुखिया जी और मुखिया जी के साथ एक और व्यक्ति होते हैं जिनका नाम है पीआरएस, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो है ना पदाधिकारी का बोलबाला चलता है, यहाँ पे एक जनता की जनता और ना प्रतिनिधि का कोई बोलबाला चलता है कि रोड का निर्माण करना है, तो आपको क्या करना है, रोड को जो है ना पूरा नापी करवा करके, पूरा नापी करवा करके काम करवा सकते हैं। अगर रोड का निर्माण ही करना हो तो आप ऐसा नहीं है कि आप एक बारी जेसीबी लेकर के गए और एक ही बारी क्या किए।
हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel में। देखिए तो आज का मेरा जो क्वेश्चन है, आज का मेरा जो वीडियो जो है वो हम मनरेगा से रिलेटेड है। मनरेगा से लेकर के आपको जितने भी क्वेश्चन है, जितने भी सवाल है, उन सारे सवालों का हल मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। आपको क्या करना है, वीडियो को जरूर अंत तक देखना है और वीडियो अच्छा लग जाए तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे मेहनत करके हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं और आप लोग चैनल को बिना सब्सक्राइब किए हुए चल जाते हैं, तो इसीलिए प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का मेरा जो क्वेश्चन है, कौन कौन काम मनरेगा के अंदर आता है, तो मनरेगा का काम किनसे कराया जाएगा, ठीक है, उसके बाद कमीशन मनरेगा में कितना देना होगा, उसके बाद जो है एस्टीमेट कैसे बनेगा और मजदूरी कौन करेगा, इतने सारे प्रश्नों का जवाब हम आपको इस क्वेश्चन में देने वाले हैं। तो सबसे पहले मनरेगा के अंदर में कौन कौन काम आता है, तो जान लीजिए मनरेगा के तहत जैसे कोई रोड का निर्माण करना हो, रोड के निर्माण काम हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि इसमें डायरेक्ट कह सकते हैं कि मनरेगा में रोड का निर्माण कार्य होगा, नाला का निर्माण कार्य होगा, नाला का निर्माण कार्य होगा, ठीक है, वृक्षारोपण होगा, ठीक है, वृक्षारोपण होगा, और उसके बाद भी यदि किसी भी प्रकार से कोई भी चीजों का मरम्मती जिसमें केवल मजदूरी होगा, मजदूरी यानी कि उसमें किसी भी प्रकार के कोई खरीदारी नहीं देना है, कोई जीएसटी वीएसटी टैक्स नहीं देना होता है वैसे कामों में, ठीक है, जैसे स्कूल की रंगाई पुताई, यह सब चीजों की काम भी, यह सब चीज भी मनरेगा के तहत आता है, ठीक है। और इस चीजों को समझ लीजिए। और इसमें जो मनरेगा में जो है ना, यह इस प्रकार से कोई भी काम आप करवा सकते हैं। उसके बाद काम किनसे कराया जाएगा, यह बात समझ लीजिए। तो मनरेगा का काम जो होता है ना, उसमें मुखिया जी यानी कि आप लोगों को बांट सकते हैं। मुखिया जी जो है ना, प्रत्येक वार्ड सदस्य को थोड़े थोड़े करके उनके वार्ड में जितने भी काम आते हैं तो उनके साथ यानी कि मुखिया जी जो है ना उनको बांट करके सभी वार्डों को बांट करके दे देते हैं। ऐसा नहीं है कि वो अपने चहेते वार्ड को देते हैं, सभी वार्डों में सामंजस्य तालमेल करके मुखिया जी उस काम को बांट देते हैं। आप इसके काम कराने के लिए मुखिया जी और मुखिया जी के साथ एक और व्यक्ति होते हैं जिनका नाम है पीआरएस, ठीक है, पीआरएस, पीआरएस साहब से मिल करके और मनरेगा के काम करवा सकते हैं, ठीक है। इनसे आप आपके यहाँ के जो भी कोई भी काम हो तो आप इनको दिखा करके और उसके बाद इनको बोल सकते हैं कि हमारा इस काम को करवाना है, ठीक है। और उसके बाद समझ लीजिए कमीशन भी देना होगा क्या, तो यह बात जान लीजिए। अगर आप सही तरीके से काम करवाइएगा, सही तरीके से काम करवाइएगा तो कोई भी कमीशन आपको नहीं देना पड़ेगा, कोई भी कमीशन नहीं देना पड़ेगा। लेकिन भैया ये बिहार है, ये बिहार है, यहाँ पे अभी बिहार में जो हो रहा है ना, तो यहाँ पे जो है ना पदाधिकारी का बोलबाला चलता है। यहाँ पे एक जनता की ज-, जनता और ना प्रतिनिधि का कोई बोलबाला चलता है। यहाँ पे पदाधिकारी का रुतबा, रोब भी चलता है, रुतबा भी चलता है, यह बात समझ लीजिए। तो यहाँ पे अभी आपको घूस का प्रथा चलता है, घूस देना ही पड़ेगा, ठीक है, चाहे आप पाँच परसेंट में आपका काम हो जाए, चाहे पच्चीस परसेंट में आपका काम हो जाए, ठीक है। और उसके बाद एस्टीमेट कैसे बनेगा, तो मनरेगा का एस्टीमेट बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले पीआरएस साहब से भेंट करना पड़ेगा, ठीक है। पीआरएस साहब से भेंट करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, आपको उनको जो है ना, जैसे मान लेते हैं कि रोड का निर्माण करना है, तो आपको क्या करना है, वो रोड को जो है ना पूरा नापी करवा करके, पूरा नापी करवा करके कि कितने जगहों पे कितना दूरी पे जो है ना मिट्टी के भराई का काम होगा, उसका नापी करा करके और पीआरएस को देना पड़ेगा। और इसमें मुखिया जी की मंजूरी जब हो जाएगी, ठीक है, तो आपको क्या होगा, इस रोड की नापी जो हो गया है आप दे दिए हैं, और उसके बाद वहां पर जाकर के इसका प्रशासनिक बनेगा, प्रशासनिक के बाद एस्टीमेट बनेगा, और फिर आपको काम करने का हक मिल जाएगा। आपको वहां पर एस्टीमेट के बाद क्या करना होगा आपको, यानी कि आपको अपने पैसे से मजदूर को मजदूरी दे करके मनरेगा के तहत यानी कि आप लेबर से काम करवा सकते हैं, ठीक है। मनरेगा में आप मशीन से नहीं काम करवा सकते हैं। अगर रोड का निर्माण ही करना हो तो आप ऐसा नहीं है कि आप एक बारी जेसीबी लेकर के गए और एक ही बारी क्या किए, माटी को खन करके भरवा दिए। मनरेगा के तहत अगर आप कोई भी काम करवाइएगा तो जान लीजिए यानी कि क्या होता है, माथा पर टोकरी धर करके और माथा पर टोकरी से किसी भी प्रकार का आपको भराई का काम होगा। चाहे इसमें मनरेगा के तहत नाला का निर्माण में भी लोगों को ले जा करके आपको माथा पर टोकरी धर करके काम करवाना पड़ेगा। वृक्षारोपण में भी लोगों से वृक्ष रोपवाना पड़ेगा। मजदूरी जिसमें होता है, मतलब आम लोगों को मजदूरी होगा। महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना इसका नाम है, मनरेगा का शॉर्ट यानी कि फुल नेम। तो ये महात्मा गांधी जी के निश्चय को यानी कि यह लोग साकार करने के लिए सभी लोगों को रोजगार देने का काम इसके तहत होता है। तो देखिए, अगर इससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। और उसके बाद यदि वीडियो अच्छा लग जाए तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी प्रकार का आपको सपोर्ट की जरूरत है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, आप हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन के साथ आप जुड़ सकते हैं। तो धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।